हुआ को दोस्तों मैं सुनी शर्मा आपका रक्षंट्ग में बहुत सुवागत करता हूं दोस्तों आज Hम बात करेंगे कैसे हम अपने डी वियर में पास्वर्ड को kriat करें कैसे अमझे डी डी व पास्वर्ड लगाएं इसके लिए सबसे पहले आपको मेन मेनू में जाना है मेन मेनू में जाने के बाद आपको एक advanced का option दिखाई दिए रहा होगा यहां account के जो icon है इस पर आप click किजिए account के icon में आपको यहां पर जितने भी account आपने create किये हैं वो सभी यहां पर मिल जाएंगे आपको अब यहाँ पर जो default जो आपका account है स्तरफ उसे ही select करना है और किसी को नहीं यह जुरूर याद रिखेगा कि स्तरफ default जो आपका account है उसे ही select किजिए और यहाँ पर आपको modify password के नाम से एक option दिखाई दे रहोगा उसे आपने click करना है यहाँ आपको अलेलोग option दिखाई दे रहोंगे जैसे कि username अगर आप username चेंज करना चाहिए तो वो भी change कर सकते हैं जैसे कि old password अगर आप अपने कोई मानलो की पहले को password डाला है और उसे change करना चाहते हैं अपना पहले वाला password यहाँ पर डाल सकते हैं और यहाँ पर new password confirm उसे करना आपने अब आपने नया password डाल दिया है और इसे confirm भी कर दिया है अगर आपके पहले कोई भी password नहीं था तो old को आप छोड़ दीजिए कुछ भी नहीं डालना उसमें और यह सब करके आप इसे okay कर दीजिए जैसे आप इसे okay करेंगे तो आपके सामने modified password आपको लिखा मिल जाएगा और अब यह आपका जो है password सेव हो चुका है यहाँ पर अब आपका DVR जो है पुरुतर से शुरक्षित है शेव है कि फ्रेंड्स हमारे चैनल साथ बने रहने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए अगर आपके पास कोई question है cctv के regarding तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं definitely मैं आपको reply जुरूर करूँगा थैंक्स फॉर वाचिंग